बिजली बिल को लेकर बीजेपी का प्रदर्शन गनेश नाइट ने उद्धो सरकार पर बोला हमला बोले कुर्सी खाली करो लोगडाउन की आर्थिक तंगी के भीजे गए बेताहसा बिजली बिल के खिलाब बीजेपी नेताओं ने नौइमबई के वाशी एरोली और बेलापुर समेत कई ठीकानों पर प्रदर्शन किया और बिजली बिलो को फार कर विरोध चताया वाशी के विद्धूत वित्रन कार्याले पर प्रदर्शन करते वे बीजेपी विधायक गनेश नाइक ने कहा कि लोगडाउन की आर्थिक तंगी छेर रही जनता को राहत देने की बजाए उद्धो सरकार बेताहसा बिजली बिल भेज कर अन्याय कर रही है सरकार ने दिवाली से पहले बिजली बिल घटाने की खुश खबरी सुनाने का भरोसा दिलाया था लेकिन विश्वास खात किया पूर्व मंत्री गणेश नाहिक ने कहा कि ऐसी आसावेदन से सरकार को सत्ता में रहने का अधिकार नहीं है उसे खुदी गद्धी छोड़ देनी चाहिए लेकिन दिवाली के पहले कुछ खबर अच्छी मिलने के बजाए विज मंत्री नितिन जी रावत ने कहा कि राजेश आसन के मंत्री मंदल ने निरने लिया है पुरा की पुरा बिल वसुल किया जाएगा कि किसी को रास्ता भूने में नाक्याम ये भी आ रही होगी तो उन्होंने वो अपनी जिम्मेदारी और किसको देनी चाहिए हम तो कहते हैं कि जनता ने तुम्हें तो आदेश नहीं दिया था गलट डंग से ये सरकार जमी हुई है इसलिए तीन तीगाड़ा काम बिगाड़ा हो रहा है इसमें जनता का दुख बढ़ रहा है जनता की चिंता बढ़ रही है ये मुझे बोलने की जरूत नहीं ऐसा एक वक्त आने वाला है कि परेशान होके खुदी-खुद वो खुरसी खाली करके निकलने वाले है बता दे की आठ महीनों से चारी लॉकडाउन में जब की सब कुछ ठप है काम धंदा और कारोबार पर ताला लगा था ऐसी आर्थिक तंगी के दोर में सरकार ने राहत देनी के बजाए आम जनता को मुसीबत में डाल दिया है एक तरव विपक्स बिजली बिल घटाने की मांग कर रहा है वहीं सरकार का खुला दावा है कि बिजली बिल नहीं घटेंगे उनके मंतरी गुंडो वाली भासा बोल रहे हैं जिसे लेकर बिजेपी एक बाल पिर आकरामक हो गई है देखना होगा इस आंदोलन का क्या आशर होता है भीरो रिपोर्ट टीवीवर इंडिया लेटेस्ट अपडेट और खबरों के लिए टीवीवर इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूले